हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम multiplication over Addition के क्वेश्चन करेंगे। मीन्स हमें ये मल्टीप्लाई करने के लिए दिया है, लेकिन हम इसको डिस्ट्रीब्यूशन लॉ की तरह पहले प्रॉपर्टीज में डिवाइड करेंगे। मीन्स Addition के क्वेश्चंस बनाएँगे और उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे। जैसे हमने लास्ट वीडियो में किया था, वो हमें पहले से क्वेश्चन Addition वाले दिए हुए थे, हमने सिर्फ उसको multiplication की फॉर्म में चेंज किया था, लेकिन इसमें हमें पहले Addition में चेंज करना है, फिर हम इसको सॉल्व करेंगे। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे हमें 859 मल्टीप्लाई 102 दे रखा है। अब हम यहाँ पे 102 को डिवाइड कर सकते हैं दो नंबर्स में। कैसे? 859 मल्टीप्लाई ब्रैकेट में लिख सकते हैं 100 प्लस टू ऐसे। अब हमें क्या करना है, इसको करने के बाद अब हम यहाँ पे ये देख रहे हैं, इसकी मल्टीप्लाई इससे कर सकते हैं और इसकी मल्टीप्लाई इससे कर सकते हैं और फिर हम उसे ऐड करते हैं। जब हमें ये करना होता है तो हमें हमेशा याद रखनी चाहिए, जो हमारा यहाँ पे क्या है 859 है, इसको हम पहले किससे करेंगे मल्टीप्लाई 100 से, और फिर इसी नंबर को 2 से, क्योंकि ब्रैकेट के बाहर अगर लिखा हुआ है तो मतलब दोनों से मल्टीप्लाई करनी है। अगर ब्रैकेट लगा है होता है तो उसका मतलब होता है बाहर के वाले नंबर को दोनों अंदर वाले नंबर से मल्टीप्लाई करनी है। तो 859 मल्टीप्लाई 100 प्लस 859 मल्टीप्लाई 2। अगर लास्ट वीडियो देखी होगी आपने तो आपको पता होगा कि ये क्वेश्चंस पहले हम कर चुके हैं जो हमने डिस्ट्रीब्यूशन लॉ से करे थे। अब इसको अगर हम 100 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो कितना आ जाएगा, 0 0 प्लस इसको हम 2 से कर सकते हैं, इजी पड़ेगा हमें। नाइन टू ज़ा एटीन, वन कैरी, नाइन टू फाइव ज़ा टेन और वन ऊपर का इलेवन, एट टू ज़ा सिक्सटीन और वन जो बचा था सेवनटीन। अब हम इसको नॉर्मली इसमें ऐड कर देते हैं, 8 1 6 7 8, ये हमारा क्या हो गया आंसर। ऐसे हमें मल्टीप्लाई करना थोड़ा टफ रहता क्योंकि कैलकुलेशन हमारी क्या हो जाती है लंबी, लेकिन इसके थ्रू हमें छोटे छोटे नंबर मिल गए तो मल्टीप्लाई करना हमें इजी हो गया। नेक्स्ट करते हैं 673 मल्टीप्लाई, अब 110 को टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा 100 प्लस 10। अब इसको हम फिर से ओपन करते हैं जैसे हमने फर्स्ट क्वेश्चन को किया था। 673 मल्टीप्लाई 100 प्लस 673 मल्टीप्लाई 10। 673 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो ज़ीरो प्लस 10 से मल्टीप्लाई करिए तो एक ज़ीरो यहाँ लग गया। अब इसको ऐड कर लेते हैं, ज़ीरो प्लस ज़ीरो तो थ्री ही हो जाएगा, थ्री थ्री और सेवन को ऐड किया हमने तो टेन, वन कैरी आ गया, सेवन यहाँ पे भी सिक्स और सेवन थर्टीन और वन जो ऐड किया हमने फोर्टीन, वन फिर से कैरी है, ये सेवन। तो ये हो गया हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन कर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यहाँ दिया है one hundred twelve multiply one thousand four. हमें Addition में करना है तो हम क्या करेंगे, वन वन टू मल्टीप्लाई इस वाले नंबर को हम चेंज कर लेते हैं, किसमें हो जाएगा वन थाउजेंड प्लस फोर में। अब हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, one one two multiply thousand plus one one two multiply four. अब इसकी मल्टीप्लाई किया तो वन वन टू और थ्री ज़ीरो आ गए, प्लस टू फोर ज़ा एट, फोर वन ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, ये आ गया। तो वन वन टू इसको ऐड करेंगे तो फोर फोर एट, ये क्या हो गया हमारा आंसर। आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। मैं एक क्वेश्चन आप लोगों को ये वाला क्वेश्चन होमवर्क में दे रही हूँ, इसका इसको सॉल्व करके आप मुझे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। मैं भी देखना चाहती हूँ कि आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आए भी या नहीं। Thank you.